नमस्कार मित्रों मैं किशोर पारिक किशोर जैपूर राजस्थान से उस हिंदुवा सूर्य को मैं नमन करता हूँ वीर महाराणा प्रताप को शत्षत नमन करता हूँ वंदन करता हूँ जिनों ने अपने स्वाभिमान आत्म सम्मान की रक्षा के लिए पूरे जीवन भर लड लड़ी और भारतिये इतिहास कारों ने उनके साथ न्याय नहीं किया अर्द सत्य ही इतिहास हमारा लिखा हुआ है हम शुरू से पढ़ते आए हैं बाबर का बेटा हुमायू हुमायू का बेटा अकबर अकबर का जहांगीद पर महाराना प्रताप के पिता का नाम हमें मालूम नहीं तो इतिहास ने जो हमारे गोरवपून तथ्य थे उनको छुपाया और कहते हैं कि हल्दी घाटी के युद्ध में हमारा इतिहास कहता है कि महाराना प्रताप पराजित हुए थे लेकिन जो तथ्य जो सत्य है वो बिल्कुल इससे उलट है पर इसी पर मैं अपनी कुछ पंक्तियां आपके समक्ष रखना चाहता हूं कि अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई है अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई है हम भी उसमें वाडी राना के ही तो अनुयाई है अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई है, हम भी उसमें वाडी राणा के ही तो अनुयाई है कि अपराजित थे महाराणा जी, युद्ध कभी नाहारे थे, परम्प्रतापी शोर्यवान थे, एक लिंग को प्यारे थे राणा हारे थे रण में यह लिखने वाले मकारों, उन्हें पड़ो इतिहास सत्य का और सत्य को स्विकारों हारा हुआ किसे कहते है, हारा हुआ उसे बोले जो परादीन ता स्विकारे हारा हुआ उसे बोले जो परादीन ता स्विकारे, आत्म समर्पन कर समक्ष दुस्त्मन को बोले हमारे या शत्रूने बंदी बना कर जड़ा कैद पर ताला हो, स्वाभिमान और मान प्रतिष्टा को जिसने तज डाला हो क्या माहराना प्रताव ने यह सब ढाता आन बान और शान च्वर से धर्म द्वजा फेर आई है हम भी उस मेवाडी राना के ही तो अनुयाई है अर्द सत्य को पूर्ण सत्य करने की कसम उठाई है हम भी उस मेवाडी राणा के ही तो अनुयाई है और जिन इतिहासकारों को मैं चुनोती देना चाहता हूं कि आप मेवाड के उस छेत्र में जाये आज भी उस हल्दी गहटी युद्ध के बाद के जो सब्सक्राइब जीत पाए थे लेकिन पूरे क्षेत्र पर उनका अधिकार था तब मैं कहना चाहता हूं कि पहले के इतिहासकार कुछ अकबर के दर्बारी थे चाटुकार थे पूछ छिलाते उसके अंद पुजारी थे या गोरोने कमनिष्टों ने जूटा ये इतिहास लि अकबर कैसे था महान जो पातक पापाचारी था लंपड़ था वह रूप लुटेरा घातक अत्याचारी था काकर कसम एक लिंग की तुर्क उसे ही बोला था मात्र भूमी के लिए भले ही जंगल जंगल दोला था सत्य सनातन धर्न के खातिर जारी अभी लड़ाई है हम भी उसमें वाडी राणा के ही तो अनुयाई है याद करो डर कर मुगलों ने जव हतियार गिराए थे मित्रों में इतिहाज के वो पन्ने इस्मरण करा देना चाहता हूं जब एक बार मुगलों ने महाराना प्रताप से धेशत थाकर अपने हतियार गिरा दिये थे और मेवाड के सैनिकों ने उन सब को बंदी बना लिया था उनके साथ मैं पूरे लाव लशकर के साथ मैं उनकी बेगमों को भी महाराना प्रताप के सामने ले आए महाराना प्रताप का मैं वो प्रताप बताना चाहता हूं नारी के प्रतिवों सम्मान के दर्शन कराना चाहता हूं जिसमें हमारी जो गोरव पूर्ण परंपरा रही ह इतिहास की उसकी भी जलक होती है कि यातरों डर कर मुगलों ने जब हतियार गिराए थे सैन्यबलों के साथ बेगमों के भी दल बलाए थे लेकिन राणा ने गरिमा का जुक करमान बढ़ाया था आदर सहित सुरक्षित सबको उनके घर पहुंचाया था अकबर की सेना में दमराना के सीने बाजू में अकबर की लगबग एक लाख सेना के सामने हमारे महाराणा प्रताब के 15-20 हजार सैनिक की उसकी ताकत जादा थी लेकिन जो दम खम था एक एक मेवाडी सैनिक में वो उनके सो सो सैनिकों से भी बढ़ करता तब मैं कहना चाहता हूं अकबर की सैना में दमराणा के सीने बाजू में महराना का पलडा भारी तोलो किसी तरा जू में तीन दशक तक रहा जूजता लेकिन हार नहीं मानी शोरिवान को जुकान पाया दुष्ट तुर्क वह अभिमानी ऐसे वीर पुत्र को पाकर भारतमा मुस्काई है हम भी उसमें वाडी राणा के ही तो अनुयाई है अर्द सत्य को पूर्ण सत्य और राणा के साथ मित्रों केवल सैनी खीनी लड़े थे अपितु मिवाड का हल्दी घाटी का जर्रा जर्रा महाराना के साथ लड़ा था, ऐसे अन बोले जीव, जिन चेतक का तो हम इस्मरेंट करते हैं, लेकिन उनका एक हाती भी था, राम प्रसाद जिसका नाम था, मैं बताना चाहता हूं कि किस कदर वो आत्मिय रूप से महाराना समर्पन कर डाला, मरते मरते घायल चेतक पार कर गया था नाला, पुत्र समस्ते थे राना चेतक ने धर्म निभाया था, अन बोले इस प्राणी का इस मारक भी बन वाज भी वो इस मारक है, जहां पूरे देश के लाखों लोग उस शहीद चेतक को नमन करने आज भी जाते है अन बोले इस प्राणी का इस मारक भी बन वाया था, बे जुबान हाती राना का याद करो पुरुबानी, भूका प्यासा प्राण दे गया नहीं पिया उनका पानी, बारा महावतों ने घेर कर उस हाती को अकबर के पास लेके गए, अकबर चाहता था कि ऐसा बलशाली हाती इसके पास हो, लेकिन अठाइस दिन तक वो जिन्दा रहा, लेकिन मुगलों का, अकबर का एक भून पानी और कुछ भी उसने तिनका भी प्रहन नहीं किया, और अपने स्वाभी मान, अपने स्वामी भक्त महराना प्रताप के लिए उसने प्रान त्याग दिये, चेतक का ब भाया था, अनबोले इस प्राणी का इस मारक भी बनवाया था, तो बे जुबान हा ती राना का याद करो सब कुर्वानी, भू का प्यासा प्राण दे गया नहीं पिया उनका पानी, बनवासी भोले भीलों ने संग में जंडे गार दिये, मुगलों के मनसूबों को जट तलवारों से फार दिये, टप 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 टाप टापों के स्वर देते हमें सुनाई हैं, हम भी उसमें वाडी राना के ही तो अनुयाई हैं, अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई हैं, हम भी उसमें वाडी राना के ही तो अनुयाई हैं, भाला और ढाल दो मनले राना रन में जाते थे, बिजली सी गिरती थी शत्रू थर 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 राते थे, एक बार में अश्व सहीद बहलोल खान को काटा था, कबर का सेनापती बहलोल खान, बहुत बल्शाली और शारिरिक शोस्टव इतना जबर्दस था, एक तलवार की वार से माराना प्रता अपने गोडे सहीद उसको धराशाई कर दिया था, एक बार में अश्व सहीद बहलोल खान को काटा था, मुगलों के लश्कर में भै था मातम था सननाटा था, जहां भई ती रक्तधार वे चन्नन जैसी माटी है, अवन भस्म गंगा माटी सी पावन हल्दी घाटी है, हल्दी घाटी में चेतक की ताप सुनाई देती है, उस मेवाडी शोर्यवान की चाप गवाही देती है, पुने लिखेंगे इतिहासों को, हमने कलम उठाई है, हम भी उस मेवाडी राणा के ही तो अनुयाई है, अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई है, हम भी उस मेवाडी राणा के ही तो अनुयाई है, और अंतिम पंक्तिया मैं देना चाहता हूं कि मित्रों आज भी इस देश की इस्टिती कोई विशेश अच्छी नहीं हुई है उस समय भी महाराना के और हमारे जितने भी हिंदू राजा थे उन्होंने अकबर की आधीनता स्वीकार कर ली थी और एक तरह से परोप्ष रूप स महाराना प्रताप के खिलाफ युद्ध लड़ रहे थे अन्य था महाराना प्रताप के सामने उस जिसको हम लोग अकबर्दा ग्रेट कहते हैं था नहीं वो कदापी उस इस्तिती तक नहीं पहुंच वाता कि घर में नहीं एकता होगी जहां फूट होगी बारी वहीं लुट हो पाए हमें यही तो बस गम है हिंदू एक नहीं हो पाए हमें यही तो बस गम है नहीं अभी भी हम समले तो धर्न द्वजा जुग जाएगी आने वाली नसलें अपनी बड़ी सजा फिर पाएगी वी शहीदों के सपनों को पूरा करके मानेंगे स्वाबिमान रंग वाले भगवा द्वज को घर गर तानेंगे जै श्री राम घोश के संग में राधा क्रिश्न कनाई है हम भी उसमें वाडी राना के ही तो अनुव्याई है अर्द सत्य को पून सत्य करने की कसम उठाई है, हम भी उसमे वाड़ी राना के ही तो अनुयाई है तो जै महाराना प्रताप, जै जै राजस्थान, जै हिंद, वंदे मात्रम मित्रों